नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने प्यारे परिवार Learning Day पर। और दोस्तों मैं हूं आपके साथ आपका अपना दोस्त सौरभ ओझा। दोस्तों एक बहुत बड़ी आप इसको गुड न्यूज़ कह सकते हैं उन साथियों के लिए जिनको अभी तक कॉलेज नहीं मिला है, उन साथियों के लिए एक गोल्डन चांस है, एक इसको आप लास्ट चांस भी कह सकते हैं। अगर अभी कॉलेज नहीं मिला तो फिर समझ लेना कि आपको 2024 में कॉलेज नहीं मिलने वाला है। हालांकि पांच राउंड काउंसलिंग कंप्लीट हो गई है लगभग, अब छठवें राउंड की काउंसलिंग का कोई पहले से शेड्यूल नहीं था, बोर्ड ने अचानक से शेड्यूल जारी किया है। तो यही है गोल्डन चांस। जिन साथियों को अभी तक कॉलेज नहीं मिला है उनको कॉलेज कैसे मिल पाएगा, क्या उनको करना होगा, आज के इस वीडियो में हम इसी से रिलेटेड बात करने वाले हैं। तो दोस्तों आप फटाफट Learning Day चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, दोस्तों को शेयर कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और आप हमारे साथ टेलीग्राम, Instagram, WhatsApp group पर ज्वाइन होने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के माध्यम से ज्वाइन हो सकते हैं। साथ ही साथ आप हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, या फिर आप प्ले स्टोर पर भी Learning Day सर्च करके वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ पर आपको polytechnic फ़र्स्ट सेमेस्टर की कंप्लीट तैयारी करवाई जाएगी। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि अगर जिन साथियों को अभी तक कॉलेज नहीं मिला है उनको कॉलेज कैसे मिल पाएगा, उनके लिए लास्ट चांस क्या है और कैसे वो कॉलेज फिल करेंगे ताकि उनको इस लास्ट चांस में उनको कॉलेज मिल जाए। तो दोस्तों जैसा कि आप ये देख रहे हो कि आपके सामने मैंने एक पीडीएफ ओपन कर रखा है, इसमें लिखा गया है कि online second phase special counselling. पहले दोस्तों मैं एक चीज़ क्लियर कर देना चाहता हूँ कि स्पेशल काउंसलिंग का पहले से कोई अपडेट नहीं था, ये रैंडम बोर्ड ने निकाला है। स्पेशल काउंसलिंग है, सिक्स्थ राउंड काउंसलिंग बोर्ड आपको दे रहा है, एक एक्स्ट्रा आप चांस कह सकते हैं। फार्मेसी वाले बच्चों के लिए अभी कोई अपडेट नहीं है, हो सकता है कि इसके बाद फार्मेसी वाले बच्चों के लिए कहीं ना कहीं ज़रूर कोई अपडेट आएगी। दूसरी चीज़, इस काउंसलिंग में जो सिक्स्थ राउंड की काउंसलिंग हो रही है इसमें यूपी के बच्चे और अदर स्टेट दो, मतलब हर एक जगह के बच्चे इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं जिन्होंने UP polytechnic entrance exam का फॉर्म फिल करके एग्जाम दिया था, वो सारे के सारे बच्चे इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अब आखिर है क्या पूरा का पूरा माजरा, समझिए इस छोटी सी स्क्रीन के माध्यम से। दोस्तों यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि सीरियल नंबर वन पर आपको दिखा रहा है कि sixth round counselling choice filling आपका कब से है, तो पाँच अगस्त से लेकर के सात अगस्त तक है। मतलब पाँच अगस्त से सात अगस्त, तीन दिन, पाँच छः सात, तीन दिन आप कॉलेज फिल कर सकते हैं। और फिर आठ अगस्त को आपका सीट अलॉटमेंट हो जाएगा और फिर आपका जो फीस वगैरह है वो नौ से आप ग्यारह तक जमा कर पाएंगे। document verification नौ से ग्यारह कर पाएंगे आप, और जो पूरी बची हुई फीस है वो नौ से बारह तक आपको जमा कर देनी है। फिर आपकी जो सीट विड्रॉल अगर इसमें कोई साथी करना चाहेगा तो वो तेरह सितंबर को कर सकता है। फिर इनके अकॉर्डिंग जो कॉलेज चलेगा, जो क्लास चलेगी सिक्स्थ राउंड में जिन साथियों को कॉलेज मिला है उनकी क्लास पंद्रह सितंबर से चलेगी। तो ये रही पूरी की पूरी अपडेट कि जिन साथियों को अभी तक कॉलेज नहीं मिला है उन साथियों के लिए आप कह सकते हैं कि एक लास्ट चांस है, एक बढ़िया मौका है कि अगर आपको पाँच राउंड तक कॉलेज नहीं मिला है तो छठा राउंड आपके लिए गोल्डन चांस बन के आया है। या फिर ऐसे बहुत सारे बच्चे होंगे जिनके दिमाग में कहीं ना कहीं कन्फ्यूजन होगा कि वो करें ना करें पॉलिटेक्निक, फिर अब उनके पास ये लास्ट चांस बोर्ड एक बार दे रहा है कि आप ट्राई कर सकते हैं अगर आप काउंसलिंग करवाना चाहें तो सिक्स्थ राउंड की काउंसलिंग जो कि पाँच सितंबर से स्टार्ट हो रही है, पाँच से सात, पाँच छः सात, तीन दिन आप कॉलेज फिल कर सकते हैं, ब्रांच फिल कर सकते हैं, ठीक है। इसमें बाकी और कुछ भी चेंज ऐसा नहीं है जो आपको बताने, बताया जाए, सारा का सारा प्रोसेस वही है। बस एक चीज़ यहाँ पर आपको ध्यान ये रखनी है, नंबर टू पर कह रहा कि काउंसलिंग के छठे चरण में वे अभ्यर्थी जो सहायता केंद्रों के माध्यम से document verification नहीं करवा पाए थे अथवा वे अभ्यर्थी जिन्हें मुख्य एवं विशेष काउंसलिंग के पांचवें चरण तक सीट आवंटित नहीं हो सकी है तथा ऐसे अभ्यर्थी तो अभ्यर्थी जो विशेष काउंसलिंग के पांचवें चरण तक काउंसलिंग प्रक्रिया में प्रतिभाग नहीं कर पाए हैं, वे छठे चरण की काउंसलिंग में प्रतिभाग कर सकते हैं। मतलब अगर मैं इसको अच्छे तरीके से आपको एक्सप्लेन करके बताऊं तो इसमें यह कहा गया है कि चौथे राउंड के काउंसलिंग के वे साथी जिन्होंने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, जो बच्चे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं करवा पाए थे वो बच्चे इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं, या फिर पाँचवें में जिनको कॉलेज नहीं मिला है, या फिर पूरे के पूरे काउंसलिंग प्रोसेस 2024 में जो बच्चे शामिल नहीं हुए हैं। तो आप कह सकते हैं कि फोर्थ राउंड काउंसलिंग के बच्चों के लिए भी एक गोल्डन मौका है। document verification नहीं हो पाया था तो उनका एडमिशन नहीं हो पाया, वो बच्चे फिर से इस राउंड की काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, कॉलेज वगैरह फिल कर सकते हैं। मैं आपको ये नोटिस जो है आपके टेलीग्राम पर शेयर कर दूंगा, या फिर आप जेकअप की ऑफिशियल साइट पर जाएंगे, आपको सबसे ऊपर सेकेंड राउंड स्पेशल काउंसलिंग के रूप में एक मिल जाएगा नोटिस, वहां पर आप इसको देख लेना। बाकी पूरा प्रोसेस वही है, कुछ भी ऐसा और मुझे नहीं नजर आया इसमें जो आपको बताया जाए, जो आपको एक्सप्लेन किया जाए। दो ही पॉइंट थे एक्सप्लेन करने लायक। पहला पॉइंट ये था कि आपको डेट बताई जाए, और दूसरा पॉइंट ये पॉइंट नंबर टू था, और दोनों के बारे में मैंने दोस्तों आपको बता दिया है। अब आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि आप कौन सा कॉलेज चाहते हैं, आपकी रैंक कितनी है, आप यूपी से हैं या कहां से हैं। आप एक बार रैंक सभी साथी ज़रूर कमेंट सेक्शन में बता देना जिनको अभी तक कॉलेज नहीं मिला है। तो मैं ट्राई करूंगा कि वन बाय वन बच्चों को अगर जितना मैं गाइड कर पाऊंगा, जितना मेरे पास टाइम रहेगा, उस अकॉर्डिंग मैं आपको गाइड कर दूंगा। ठीक है भाई, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, दोस्तों को शेयर कर देना और एप्लीकेशन जरूर डाउनलोड कर लेना, क्योंकि अब हर एक अपडेट आपको एप्लीकेशन पर मिलेगी। टेलीग्राम को भी जरूर ज्वाइन कर लेना, वहाँ भी आपसे टाइम टाइम पर मैं बातचीत करता रहता हूँ, आपकी समस्याएं मैं सुनता रहता हूँ। तो चलिए भाई वीडियो को एंड कर देते हैं। मैंने जो कहा वो कमेंट सेक्शन में कर देना, चैनल को सब्सक्राइब, दोस्तों को शेयर, वीडियो को लाइक जरूर करना। नमस्कार, टेक केयर, thank you, जय हिंद।